फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Vandana foodie kitchen में। फ्रेंड्स, मैं लेके आई हूँ आज ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता। इतना टेस्टी नाश्ता है कि इसे आप 10 से 15 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं और खाने में तो इतना टेस्टी और सॉफ्ट बन के होता है तैयार कि अगर आपने एक बार बना लिया तो बार-बार बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए देखते हैं हमने इसको कैसे बनाया हुआ है। तो हमें लेना है मिक्सर ग्राइंडर और हमें लेने हैं आलू। तो मैंने दो बड़े साइज़ के आलू का यूज किया है। मैंने इनको छील कर पहले ही रख लिया था। अब हम कट करके मिक्सर ग्राइंडर में हमें दो आलूओं को डाल देना है और इन्हें हमें ग्राइंड करना है और भी हम इसमें सामग्री का यूज करेंगे। तो दोनों आलू हमारे कट के हो चुके हैं तैयार। दो से तीन हम हरी मिर्ची लेंगे। इसके बाद थोड़ा सा हम हरा धनिया लेना है। हरा धनिया डालने के बाद थोड़ा सा हम इसमें पुदीने के पत्ते डाल देंगे और हम लेंगे एक कटोरी फ्रेंड्स सूजी। इसके बाद हम लेंगे फ्रेंड्स आधी चम्मच के आसपास नमक और अब इसमें हमें डालना है आधे चम्मच जीरा और फिर इसमें हमें डालना है थोड़ा सा पानी। तो पानी आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं, जैसा भी आप बैटर बनाना पसंद करें। तो फ्रेंड्स, अब इसमें थोड़ा सा पानी हम और डाल देंगे क्योंकि इसमें हमने सूजी डाली है तो सूजी थोड़ी फूलती भी है। तो देखिए अब हमने इसे बढ़िया सा ग्राइंड कर लिया है। तो मैं आपको चम्मच से निकाल कर दिखाती हूँ। बिल्कुल हमें ऐसा ही चाहिए, इससे ना ज़्यादा पतला लेना है और ना ज़्यादा हमें गाढ़ा लेना है। अब इसको हमें एक मिक्सिंग बाउल में फ्रेंड्स हमें निकाल लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच दही। तो दही आप नॉर्मल लीजिएगा, ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। तो मैंने दो चम्मच दही का यूज किया है। इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है दही को और इसमें थोड़ा सा हम आधे चम्मच के आसपास हमें सोडा डाल देना है और हमें सोडा डालकर भी अच्छे से फ्रेंड्स मिक्स कर लेना है। अगर आप चाहो तो इसमें इनो का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैंने इनो नहीं डाला है, सोडा का ही हम प्रयोग करेंगे इसमें। और अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच चाट मसाला भरकर। इसको भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हमें लेना है बारीक कटी हुई एक प्याज जो मैंने पहले ही कट करके रख ली थी। इसको भी हम अच्छे से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है बैटर में। थोड़ी देर हम इसी तरह से चलाते रहेंगे। तो फ्रेंड्स जो हमारा बैटर है थोड़ा सा स्मूथ और चिकनापन आ जाएगा। एक चम्मच भर के हम काली मिर्ची पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच हम लेंगे फ्रेंड्स चिली फ्लेक्स और चिली फ्लेक्स को भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो एक खड़ी वाली लाल मिर्ची है जो मैं कूट कर रखे हुई हूँ। जब भी हम कोई रेसिपी बनाते हैं तो इस तरह से यूज कर लेते हैं। अभी बैटर हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है सभी मसाले साथ। अब हम देख लेते हैं अगली प्रोसेस। तो अब मैंने गैस पे रख दी है कढ़ाई। तो हम इस रेसिपी को कढ़ाई में बनाएंगे। आप जिसमें भी बनाना पसंद करें आप बना सकते हैं। ये कढ़ाई में भी बहुत ही अच्छे से बन के हो जाता है तैयार। तो मैंने एक चम्मच भर के कुकिंग ऑयल डाल दिया था। छोटी चम्मच से थोड़ी सी काली वाली सरसों डाल देंगे। आप चाहे तो तिल भी ले सकते हैं। और अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच भरकर बैटर जो हमने बना के रखा हुआ था। तो आप एक चम्मच भी ले सकते हैं या दो चम्मच भी। अगर छोटा साइज़ बनाना चाहते हैं तो एक चम्मच डालिएगा, अगर थोड़ा बड़ा बनाना चाहते हैं तो दो चम्मच यूज़ कीजिए। ऊपर से थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल देंगे। तो फ्रेंड्स ये नाश्ता दो मिनट में बनके हो जाता है तैयार। तो इसी तरह हम इसको ढक के रख देंगे। तो देखिए अच्छे से ऊपर से इस तरह से हो चुका है। तो इसी इसी तरह हमें इसे पलट लेना है और आराम से पलट जाता है, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं होती है, ना ही ये चिपकता है। तो फ्रेंड्स इसी तरह से हम इसको उलटते पुलटते बढ़िया सा सेंक लेंगे। मात्र ये दो मिनट में बन के तैयार हो जाता है। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा आप इस रेसिपी को। थोड़ा सा हम इसमें कुकिंग ऑयल डाल देंगे। तो मैं थोड़ा सा सरसों का ऑयल यूज कर रही हूँ। और इसी तरह से हम इसको उलटते पलटते थोड़े से मैंने इसमें सफ़ेद वाले तिल भी डाल दिए हैं। तो मेरे जितने भी बने हुए हैं इसी तरह से हमने सभी को बना के रख लिया है। तो फ्रेंड्स देखिए कितना बढ़िया लगा लग रहा है। और अगर आपको ये रेसिपी हमारी पसंद आई हो तो फ्रेंड्स ट्राई ज़रूर कीजिएगा आप एक बार बना के। तो इसी तरह से हम इसको उलटते पलटते बढ़िया सा हमें सेंक लेना है। और बहुत ही जल्दी से निकल भी आता है और ना नाश्ता ये चिपकता है। तो आप इस तरह की रेसिपी बच्चों के टिफ़िन में भी बना के दे सकते हैं। एक कच्चे आलू और सूजी का बहुत ही टेस्टी मज़ेदार फ्रेंड्स नाश्ता बन के तैयार होता है और चाय के साथ तो ये बहुत ही बढ़िया लगता है। तो फ्रेंड्स इसी तरह से हम इसको निकाल लेंगे। दूसरा भी हम इसी तरह से फ्रेंड्स हमें बना लेना है। थोड़ा सा कुकिंग ऑयल हमने डाल दिया है। सफ़ेद वाले तिल मैंने थोड़े यूज किए हैं और थोड़ी सी काली वाली सरसों भी। अब हम बैटर भी इसी तरह से फ्रेंड्स हमें भर के डाल देना है दो चम्मच के आसपास और इसे हम बढ़िया सा फ्रेंड्स ढक के रख देंगे। चाहो तो चिली फ्लेक्स आप डाल सकते हैं ऊपर से। तो इसी तरह से हम बना के तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये गजब का नाश्ता बन के हुआ था हमारा तैयार। अगर आपको ये पसंद आया हो तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब इसको हमने सर्व किया हुआ है फ्रेंड्स टोमेटो सॉस और दही की चटनी के साथ। बहुत ही टेस्टी नाश्ता ज़रूर बना के आप ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। इतना टेस्टी और सॉफ्ट बन के होता है तैयार कि अगर आपने एक बार इसे बना लिया तो बार-बार बनाना पसंद करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स एकदम सॉफ्ट सा ही हमारा नाश्ता बन के हुआ था तैयार। तो मैं आपको चलो तोड़कर भी फ्रेंड्स दिखा देखती हूँ, एकदम जालीदार बन के हुआ था तैयार। तो देखिए मैं आपको तोड़कर दिखा रही हूँ, बहुत ही टेस्टी बहुत ही मज़ेदार, इतना टेस्टी बना था कि हमारे घर में थोड़ी ही देर में ये चट हो गया था। बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट नाश्ता, तो ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। आप इस रेसिपी को बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, ये झटपट से बन के तैयार हो जाती है। तो वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you, bye bye, take care.